स्वागत है आपका। लास्ट वीक जो हमने स्ट्रैटेजी बनाई थी जो आज एक्सपायर हो गई, दो स्ट्रैटेजी हमने बनाई थी बैंक निफ्टी में, पर आपने देखा मार्केट में कितना ज़्यादा मोमेंटम था। निफ्टी की बात कर लो, बैंक निफ्टी की बात कर लो, बैंकिंग स्टॉक या फिर आईटी, सारे के सारे अच्छे करेक्शन देखने को मिले। फिर वहाँ से एक शार्प रिकवरी भी देखने को मिली। हमने लगभग इस एरिया में पोजीशन एग्जीक्यूट किया था, वहाँ से इतना मोमेंटम देखने को मिला बैंक निफ्टी में। ओके, तो दोनों स्ट्रैटेजी लगभग प्रॉफिट में रही, लेकिन कुछ गलतियां भी रही, उसको कैसे हम इंप्रूव कर सकते हैं तो यहाँ पे बात करेंगे। उसके बाद हम ये डिस्कस करेंगे कि निफ्टी बैंक निफ्टी के चक्कर में और भी कौन सी अपॉर्चुनिटी हमसे मिस हो रही है। तो I am just to guide, उसको भी आप फॉलो कर सकते हो, उधर भी फोकस कर सकते हो, उधर भी आप पैसे बना रहे हो, पैसे बन रहे हैं। ओके, तो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट जो है, जो दोनों स्ट्रैटेजी आपने बनाई थी, एक स्ट्रैटेजी पे एग्जीक्यूशन पे आपको 2,60,000 का मार्जिन डिप्लॉय हुआ था, लगभग 5 लाख के आसपास का मार्जिन डिप्लॉय हुआ था दोनों पोजीशन में। ठीक है, दोनों पोजीशन की अगर आज बात करें तो हमने प्रॉफिट क्लोज किया है कितना, पाँच पाँच परसेंट के आसपास, पाँच पाँच परसेंट के आसपास जो मेरा मार्जिन डिप्लॉय हुआ था उस पर पाँच पाँच परसेंट का प्रॉफिट बुक किया है। ये जो हमने पोजीशन बनाई थी, यहाँ पे आपको क्लियर कट दिख रहा है कि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट 10,000 होना था, मैक्सिमम लॉस 65,000 होना था। डिप्लॉय करने के बाद मार्केट में जो ये मोमेंटम था, डिप्लॉय करने के बाद एक बार भी ये पोजीशन इधर प्रॉफिट में दिखी नहीं उस दिन, ठीक है, लॉस में ही दिख रही थी। और हमने अपना लॉस फिक्स रखा था कि अगर लॉस हमारा 30 के आसपास क्रॉस करता तो हम पोजीशन से एग्जिट हो जाएंगे, बट लॉस हमें दिखा, बट जो हमने अपना टारगेट रखा था उससे नीचे ही रहा लॉस, तो हम पोजीशन एग्जिट नहीं किए। मार्केट में मोमेंटम ज़्यादा था, हालांकि ये हमारी गलती है। क्यों, हमें स्टॉप लॉस इसमें कम रखना चाहिए था। 10,000 का जब हम प्रॉफिट यहाँ पे देख रहे हैं तो हमारा स्टॉप लॉस अगर 10,000 भी रहता तो ठीक है, आइडियली 5,000 रहना चाहिए, तब जाके वन इस टू टू का आपका रेशियो बैठ पाता प्रॉपर। बट ठीक है, थोड़ा कॉन्फिडेंस था कहीं ना कहीं मार्केट में थोड़ी सी रिकवरी आनी चाहिए because of you know RBI policy भी थी, uh, इसलिए हमने थोड़ा वेट भी किया, अदरवाइज वेट नहीं करते। तो दोनों पोजीशन में, एक में हमने लगभग 10,000 के आसपास का प्रॉफिट बुक किया इस वाली पोजीशन में, और एक और जो पोजीशन बनाई थी बुल कॉल स्प्रेड, उस बुल कॉल स्प्रेड उसमें हमने 13,000 के आसपास का प्रॉफिट बुक किया। वीडियो यूट्यूब पे पड़ा है, हवे में बात नहीं कर रहा हूँ, गो एंड चेक क्या प्रीमियम पे एग्जीक्यूट किया था और आज की क्लोजिंग क्या है, क्या क्या मोमेंटम रहा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि थोड़ी सी गलतियां हमने इसमें की। क्या आपको हमेशा आर आर रेशियो का ध्यान रखना है कि आप 10,000 का प्रॉफिट टारगेट कर रहे हो तो 5,000 का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए थोड़ा सा, और उसको एक्सेलरेट करते हो कर सकते हो बेस्ड ऑन your view. ठीक है, जहाँ पे आप 1 लाख का टारगेट कर रहे हो प्रॉफिट, तो वहाँ पे आपका 50,000 का लॉस, मतलब इतना प्रॉफिट टू लॉस रेशियो आपको रखना होगा। तो इस बार हमने थोड़ा जान के एक्सेलरेट किया इसको लॉस, कहीं ना कहीं वे कॉन्फिडेंट के मार्केट में क्लोजिंग जो है 38,000 के ऊपर आनी चाहिए, और अगर ऐसा नहीं होता तो डेफिनेटली हमने जो गलती की उसका खामियाजा भुगतना पड़ता और हम लॉस में रहते, correct. But touch wood everything gone very good. So will plan strategy कि नेक्स्ट वीक में हम क्या प्लान कर सकते हैं वो हम कल बात करेंगे। आज थोड़ा स्टॉक ऑप्शन पे हम बात करते हैं, और साथ के साथ मैं आपको बताना चलूँ कि मार्केट में मोमेंटम बहुत ज़्यादा रहने वाला, तो कहीं भी आप पोजीशन बना रहे हो, चाहे वो स्टॉक ऑप्शन हो या इंडेक्स ऑप्शन, पोजीशन हेज हो और जैसे इस तरह की मैंने स्टडी बनाई, आप यहाँ पे देख रहे हो sixty five thousand and ten thousand. अभी थोड़ी सी ये वाली पोजीशन को अवॉइड करना, अभी पोजीशन ऐसी बनाना जहाँ पे आपको पचास हज़ार का मैक्सिमम प्रॉफिट मिले और तीस हज़ार का मैक्सिमम लॉस हो सके। थोड़ा सा ऐसा पोजीशन मत बनाना मार्केट में। अभी कमिंग वीक वाली जो एक्सपायरी है उसके बाद, उसके बाद भी आपको बहुत मोमेंटम यहाँ देखने को मिलेगा, तो बुल कॉल स्प्रेड में जा सकते हो। और आप इस तरह की पोजीशन में जा रहे हो तो ट्रिपल लेयर हेजिंग में जा सकते हो, ठीक है। अदरवाइज क्या है, आपको इस तरह की पोजीशन बना रहे हो तो बहुत सारे शिफ्टिंग करने पड़ जाएंगे और हो सकता है उस शिफ्टिंग के चक्कर में आप ट्रैप भी हो जाओ, ठीक है। और अभी जब मार्केट इतना वॉलेटाइल है तो आप अगर स्ट्रैडल बना रहे हो, स्ट्रैंगल बना रहे हो तो ओवरनाइट कैरी मत करो। इंट्राडे का मार्केट है, इंट्राडे में करो, ठीक है। आप पोजीशन कैरी कर रहे हो तो वो पूरी कैप्ड होनी चाहिए, अदरवाइज आप देख रहे हो मार्केट का मोमेंटम क्या है। आज किसी को ऐसा लग रहा था कि मार्केट की क्लोजिंग यहाँ आएगी, एट फैब को मार्केट सैंतीस चार सौ, सैंतीस तीन सौ के आसपास था, ठीक है। सेम डे आपको बहुत अच्छी रिकवरी देखने को मिली, बट एक बार तो हाथ पैर फूल ही गए कि भाई मार्केट गया। Okay, thirty seven five hundred was strong support, अगर ये लेवल ब्रेक करता तो मार्केट आपको काफ़ी नीचे देखने को मिल सकता था, ठीक है। बट यहाँ से ही मार्केट में एक अच्छा रिवर्सल देखने को मिला एंड एज एक्सपेक्टेड मार्केट यहाँ पे क्लोज है। वी आर एक्सपेक्टिंग कि thirty eight thousand, thirty eight five hundred के आसपास क्लोजिंग आएगी, but beyond our expectation thirty nine के आसपास एक्सपायरी हुई एंड तब जाके ये पॉसिबल हो पाया कि हम अपनी पोजीशन प्रॉफिट में क्लोज कर पाए। ये तो हमारी पोजीशन थर्टी एट के ऊपर जाते ही प्रॉफिट में थी, बट जो दूसरी पोजीशन हमने बुल कॉल स्प्रेड बनाई थी उसकी बात कर रहा हूँ, ओके। तो ये था निफ्टी, सॉरी ये था बैंक निफ्टी की तरफ से जो हमने लास्ट वीक पोजीशन बनाई थी, ठीक है। अब जब हम बैंक निफ्टी निफ्टी में उलझे हुए हैं तो इसके साथ साथ आपको थोड़ा सा स्टॉक पर भी ध्यान रखना चाहिए, जैसे बजाज फाइनेंस आपके यहाँ से निकल गया, अदानी, फिर आप मारुति की बात कर लो, ठीक है। H D F C limited very good opportunity it was two three two zero के आसपास ट्रेड कर रहा था, now it's trading above, sorry two four two zero के आसपास, now it's trading above two five double zero. H D F C bank even, so Maruti को आप टारगेट कर सकते हो, अभी भी हाथ से आपके निकला नहीं। Maruti Suzuki is looking very very hot. Maruti Suzuki में हमने बुल कॉल स्प्रेड बनाया था जहां पे लगभग मार्जिन हमने दिया था थर्टी थाउजेंड के आसपास, उसको हमने बुक कर लिया। Still there is opportunity in Maruti, okay. अगर आप देखो तो मारुति का एक बहुत अच्छा सपोर्ट कहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, this is the support of Maruti. मतलब थोड़ा सा और नीचे आ जाओ, ये पाँच मिनट का चार्ट है ना, पहला सपोर्ट आपको यहाँ देखने को मिलेगा जिसके आसपास क्लोजिंग हुई है, ठीक है। अगर हम आर्ली चार्ट को देखें तो आपको ये एक बहुत अच्छा सपोर्ट देखने को मिलेगा, लगभग eight four double zero, eight five double zero के आसपास, एट फोर टू जीरो के आसपास ये एक अच्छा सपोर्ट देखने को मिलेगा। इस सपोर्ट से आपको हो सकता है कि अपसाइड नाइन फाइव डबल जीरो तक देखने को मिल जाए मारुति में। तो कैसी स्ट्रैटेजी प्लान कर सकते हो मारुति में? मतलब ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो मारुति में एक पॉजिटिव मोमेंटम रह सकता है। मैं दो, आ, मैं दो तीन सेक्टर को फोकस कर रहा हूँ, IT, ठीक है, जहाँ पे मैं ऑप्शन में ट्रेडिंग कर रहा हूँ, बैंकिंग, बैंकिंग में भी कौन सी, पीएसयू में एक दो स्टॉक जैसे एसबीआई को फोकस कर रहा हूँ, और अगर आप चले जाओ प्राइवेट में तो H D F C no doubt, and second आप अगर देखो तो आई सी आई। बहुत रेंज में आपको मूवमेंट मिल रहा है, बहुत आसानी से यहाँ पे पोजीशन बना के ऑप्शन में अच्छा आर ओ आई जनरेट कर सकते हो। हमने, आ, हमने बनाया था मारुति में पोजीशन थर्टी थाउजेंड के आसपास लगा, उसमें अगर हमने फाइव थाउजेंड प्रॉफिट बुक कर लिया तो बहुत अच्छा आर ओ आई है। मैं एक लॉट की बात कर रहा हूँ। ओके, सो नेक्स्ट वीक कल भी ये पोजीशन आप डिप्लॉय कर सकते हो। अगर थोड़ा सा डिक्लाइन इधर मिल जाता है तो यहाँ पे आप पॉजिटिव पोजीशन बनाओ, ठीक है। अगर बुल कॉल स्प्रेड भी बना रहे हो तो आपका रेशियो कैसा रखना, वन इस टू टू का रखना, वन इस टू थ्री का रखना, इस तरह की पोजीशन रखना, और इसमें ट्रिपल लेयर हेजिंग भी डाल सकते हो। ओके, सो स्ट्रैटेजी हमने ऑलरेडी डिप्लॉय किया है, आपसे डिस्कस, आपसे ज़रूर डिस्क्लोज करेंगे पोजीशन क्लोज करने के बाद, और क्या स्ट्रैटेजी निफ्टी बैंक निफ्टी में हम डिप्लॉय कर सकते हैं। कल, आ, कल के बाद हम वापस से यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। इस बार निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों की अलग-अलग स्ट्रैटेजी दो दिन में आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। सो द वीक अहेड बहुत स्पेशल होने वाला है, क्योंकि मैं निफ्टी बैंक निफ्टी के साथ थोड़ा बहुत स्टॉक ऑप्शन में भी आपको गाइड करूंगा, जहां पे आप अपने डिप्लॉयमेंट का बहुत अच्छा आरओआई जनरेट कर पा रहे हो। ओके, तो I would suggest कि निफ्टी के साथ साथ, निफ्टी बैंक निफ्टी के साथ साथ कुछ स्टॉक को भी आप अपने फोकस में रखो और उसमें भी आप ट्रेड ले सकते हो। और ये जो मोमेंटम है, ये जो न्यूज़ है, ये मार्केट में चलता रहेगा, अदरवाइज मार्केट चलेगा कैसे, ठीक है। कोरोना, फिर आरबीआई पॉलिसी, फेड, tantrum and everything is about to go. Only you have to focus कि हम क्या पोजीशन बना रहे हैं, उसको हम कैसे मैनेज कर सकते हैं। थोड़ा टेक्निकल हेल्प ले सकते हो आप, टेक्निकल चार्ट का हेल्प ले सकते हो आप, डेटा का हेल्प ले सकते हो, but don't forget hedging, don't forget strategy, तभी जाके आप सक्सेस हो सकते हो। अदरवाइज नेकेड ट्रेडिंग वालों को अभी जितने चमाट लग रहे हैं दोनों तरफ से, शायद पहले कभी लगे थे। नवंबर से लेके अभी तक देखो तो मार्केट में मोमेंटम कितना ज़्यादा है और आगे और ज़्यादा रहने वाला है मोमेंटम। ओके, तो गाइस मिलते हैं कल, उसके बाद Nifty, bank Nifty and stock option की स्टडी डिस्कस करेंगे। Thank you so much.